अगर अपने पैसे को इन्वेस्ट करके अच्छा खासा रिटर्न कमाने की जब बात आती है तो मार्केट में काफ़ी सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। हम लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं स्टॉक्स में, म्यूचुअल फंड्स में, या तो हम लोग फिक्स डिपॉजिट कर सकते हैं बैंक या पोस्ट ऑफिस में। लेकिन क्या यहाँ पर ऐसा ऑप्शन है कोई जिसमें हमें पैसा नहीं लगाना है और अच्छे खासे रिटर्न्स भी कमा सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, हम लोग ऐसा कर सकते हैं credit card से। credit card से भी अच्छे खासे पैसे कमाए जाते हैं और किस तरीके से कमाए जाते हैं ये मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो को जो है वो शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखना। Hey guys, my name is Vimal और मैं एक फाइनेंस प्रोफेशनल हूँ। मैं अपने पंद्रह क्लाइंट के पोर्टफोलियो को मैनेज करता हूँ और उनके इन्वेस्टमेंट्स को ट्रैक करता हूँ। जो कुछ भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा वो मेरे एक्सपीरियंस के बेसिस पर शेयर करूंगा और रियल लाइफ में हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल हैं। इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा ऐसे कौन से चार तरीके हैं जिसकी वजह से आप credit card से पैसे कमा सकते हैं। सबसे पहले अब हम समझते हैं कि credit card है क्या। credit card और डेबिट कार्ड में ज़्यादा फर्क नहीं है। डेबिट कार्ड में आप अपना पैसा जो बैंक में आपने डिपॉजिट किया है उसको यूज़ करते हैं, बट credit card में आप अपना पैसा नहीं, आप बैंक का पैसा यूज़ करते हैं। credit card में जो है वो आप बैंक का पैसा यूज़ कर सकते हैं एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए। तो इसका सबसे पहला बेनिफिट यहाँ पे ये होता है कि अगर आप अपने पैसे को इन्वेस्ट करना चाहते हैं कहीं पे, तो आप अपने पैसे को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं और अच्छा खासा रिटर्न कमा सकते हैं उस अमाउंट पर। इसमें आप अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं किसी अच्छी जगह से और अच्छे खासे रिटर्न्स कमा सकते हैं और डेली एक्सपेंसेस के लिए credit card का यूज़ कर सकते हैं। जब कभी भी हम लोग credit card का यूज़ करते हैं ना, तो बैंक हम लोगों को रिवॉर्ड पॉइंट्स देती हैं। काफ़ी बार ये रिवॉर्ड्स पॉइंट्स को बैंक जो है वो रुपी में कन्वर्ट करके हमारे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देती हैं। यहाँ पे काफ़ी सारी वेबसाइट्स अवेलेबल हैं जहाँ पे आप अगर credit card का यूज़ करके साइन अप करते हैं तो वो लोग भी आपको कैशबैक्स, डिस्काउंट्स एंड बोनस देते हैं। तो यहाँ से भी आप अच्छा खासा रिटर्न कमा सकते हो कैशबैक, डिस्काउंट और बोनस के through. Last but not the least, ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बैंक जो है वो काफ़ी सारी कंपनीज के साथ टाई अप करती हैं और उनके बिजनेस को प्रमोट करती हैं। आप लोगों ने ई कॉमर्स की वेबसाइट अमेजॉन, फ्लिपकार्ट पे ऑब्जर्व किया होगा, काफ़ी सारे बैंक्स के credit card अवेलेबल होते हैं। बैंक जो है वहाँ पे एडवर्टाइज करती हैं और उनके बिजनेस को भी प्रमोट करती हैं। यहाँ पर बैंक और ई कॉमर्स वेबसाइट दोनों के थ्रू आप अच्छे खासे रिटर्न जो है वो कमा सकते हैं। देखो, जो लोग भी credit card यूज़ करते हैं ना, वो लोग ये सारी टेक्निक का यूज़ करते हैं अच्छे खासे रिटर्न्स कमाने के लिए। इसमें होता क्या है कि काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स जो हैं वो अपने पैसे को डाइवर्सिफाई करके अच्छा खासा रिटर्न कमाते हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा लोग कैशबैक, बोनस, रिवॉर्ड से भी पैसे कमाते हैं और इसमें भी काफ़ी अच्छे खासे पैसे जो हैं वो हमें रिटर्न मिल जाते हैं। credit card जो है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है अगर आपको पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना है या आपको फंड्स की ज़रूरत है तो। अगर आपको ऐसा लगता है कि आप अपने पैसे को इन्वेस्ट करके अच्छा खासा रिटर्न कमा सकते हैं तो आप लोगों को credit card का यूज़ ज़रूर करना चाहिए। इसके अलावा इंडियन स्टॉक मार्केट में भी इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए काफ़ी अच्छे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। इनमें इन्वेस्टमेंट्स करने के लिए आपके पास होना चाहिए एक डीमैट अकाउंट, और अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं और शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो का कंटेंट इंपॉर्टेंट लगा है, आपने credit card के बारे में कुछ नया सीखा है, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबा देना। मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।